गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करने वाले हैं क्लास एट्थ की English की WORKSHEET नंबर टू। ये 14 सितंबर 2020 की WORKSHEET है और बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज की WORKSHEET को। तो आज हम एक पोम पढ़ने वाले हैं, पोएम पढ़ने वाले हैं जिसको आधा हम पिछली क्लास में शुरू कर चुके हैं। पोएम है एंट एंड द क्रिकेट। तो last week you read a poem about hard working ant and careless cricket. Now think of someone, family member और friend who has the following qualities. Write his name in the blank in your relationship with him. तो यहाँ पे नीचे ब्लैंक में आपने देखना है कि क्या क्वालिटी है और अपने घर में उस क्वालिटी वाले आदमी का या अपने दोस्तों में उस क्वालिटी वाले आदमी का नाम लिखना है। तो सबसे पहला है हार्ड वर्किंग। हार्ड वर्किंग है बेटा मिस्टर राजेंद्र और ये है मेरे फादर। पंक्चुअल, पंक्चुअल है मिस मनीषा और ये है मेरी सिस्टर। एनर्जेटिक, एनर्जेटिक है RAHUL और ये है मेरा फ्रेंड। और फिर है हेल्पफुल, हेल्पफुल है इंदर और ये है मेरा ब्रदर। आप चाहो तो आप अपने दोस्तों का नाम लिख सकते हो, जो भी आपके कैरेक्टरिस्टिक से मैच करती हो उनका। हार्ड वर्किंग मतलब जो बहुत हार्ड वर्किंग है, जो बहुत मेहनत से काम करता है। पंक्चुअल जो कभी लेट नहीं होता, हमेशा टाइम पे आता है। एनर्जेटिक जिसमें खूब एनर्जी है, खूब ऊर्जा है। और हेल्पफुल जो दूसरों की मदद करता है। आगे बढ़ते हैं बच्चों आज की WORKSHEET में। तो स्टेंजा टू है, says the ant to the cricket, I am your servant and friend, but we ants never borrow, we ants never lend. But tell me dear cricket, did you lay nothing by when the weather was warm? Quoth the cricket, not I. तो जो ची-, चींटी होती है वो कहती है कि मैं तुम्हारी नौकर नहीं हूँ और हम किसी से कभी कुछ उधार नहीं लेते और हम किसी को कुछ नहीं देते। उसने कहा कि तुमने कुछ भी नहीं रखा गर्मियों में अपने लिए संभाल के। तो जो क्रिकेट होती है वो कहती है कि नहीं, हमने कुछ नहीं रखा। My heart was so light, I sang day and night, for all nature looked gay. You sang, sir, you say, go then, said the ant, and dance the winter away. तो वो कहता है कि क्रिकेट उसे कहता है कि नहीं, इतना अच्छा मौसम था तो मेरे को लगा मौसम का लुत्फ उठाऊं, तो मैंने उस मौसम का आनंद लिया और मैंने और कुछ भी नहीं किया। तो वो उसे कहती है कि अच्छा तो फिर अभी भी मौसम का आनंद ले लो, अभी भी वैसे चले जाओ। Thus ending, he hastily lifted the wicket and out of the door turned the poor little cricket. Folks call this fable, I warrant it true. Some crickets have four legs and some have two. तो वो कहता है कि उसके बाद चींटी ने सीधा अपना गेट बंद करा और जो क्रिकेट था वो बाहर ही रह गया।
अब वो कहता है कि कुछ लोग तो कहते हैं कि ये एक कहानी है, लेकिन मैं तो कहूँगा कि ये एक सीख है। सबको अपनी ज़िंदगी में सीख लेनी चाहिए कि बुरे टाइम में कोई साथ नहीं देता और बुरे टाइम की तैयारी पहले ही कर लेनी चाहिए। इस पोएम में विंटर का मतलब होता है बेटा बुरे टाइम। अब देखिए, देखते हैं। अब वो कहता है who said the following lines in the poem ant और cricket, write your answer in the blank below in each bubble. अब आंसर देख लेते हैं। तो आंसर है my heart was so light that I sang day and night. किसने बोला था ये? तो जहाँ तक मुझे ख्याल है, ध्यान है, ये तो क्रिकेट ने कहा था। Did you lay nothing when the weather was warm, तो तुमने कुछ नहीं रखा, ये बोला था एंट ने क्रिकेट को। Go there and dance the winter away, ये भी एंट ने बोला था कि जाओ अब अभी भी डांस कर लो। अब कहता है वो rearrange the following sentences to form the summary of the poem and write the correct sequence number in the box against each number. तो सीक्वेंस नंबर लिखना है। पहला सीक्वेंस उन्होंने दे रखा है, the cricket sang during the months of summer and spring. The उसके बाद दूसरा सेंटेंस होगा that in the winter season he was starving and thus he went to the ant. तो ये हो गया आपका नंबर टू। गोला नहीं डालते तब समझ नहीं आएगा। थर्ड है he requested the ant to lend him some food and shelter. Number three, the ant asked the cricket if he had stored food for the winter. Number four, उसने क्या बोला था? The cricket replied that he enjoyed the summer and did not store any food. तो ये आ जाएगा नंबर फाइव। और the ant refuse to help him number six. फिर है what does the poet mean by the last line, some cricket have four legs some have two, that some people are like cricket, they are lazy and they do not care about the future. तो ये हमारा इसका आंसर। तो बच्चों हमने English की WORKSHEET ख़त्म कर ली है। आपसे कल मिलेंगे फिर कल की WORKSHEET के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे सेफ।